My kitchen treasures channel में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं bajra methi poori. हमने इसे स्टार शेप में बनाया है ताकि बच्चे भी इसे बड़ी खुशी से खा सकें और इसे बनाया है हमारे ग्रुप की बहुत ही talented home chef Monika Gupta ji ने। तो आइए जानते हैं उनसे ये कैसे बनती है।
ये मैंने डेढ़ कप बाजरे का आटा लिया हुआ है। आप आवश्यकता अनुसार इसे बढ़ा घटा सकते हैं। आप लोग ज़्यादा लोगों के लिए बना रहे हैं तो इस आप उस हिसाब से मात्रा को बढ़ा लीजिए। आधा कप से ज़्यादा मैंने गेहूं का आटा लिया है, ये इसमें मिक्स कर देते हैं। दो आलू मैश किए हुए मैंने लिए हैं, ये पहले से मैंने उबाल कर मैश कर लिया था, ये इसमें मिक्स करते हैं। एक कप मेथी, ये धोकर काट लीजिए महीन महीन, इसे एकदम बारीक काटने काट कर डालेंगे और अच्छी तरह धो लेंगे। आधा कप दही, ये भी इसी में मिक्स करते हैं। डेढ़ छोटे चम्मच नमक, आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटा चम्मच अजवाइन और एक पिंच हींग, एक चुटकी हींग डालेंगे। अब इस सब चीज़ों को मिक्स करते हैं, इसमें अच्छी तरह से इसमें मिक्स कर लेते हैं। मिक्स करके इसका डो बनाना है। ये देखिए मैंने अच्छी तरह मिक्स कर लिया है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, बहुत ही थोड़ा थोड़ा पानी डाल के आपको डो बनाना है। एक साथ ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि बाजरा जो है वो गीला हो जाएगा तो पूड़ियाँ नहीं बन पाएंगी। ये देखिए इसका डो तैयार हो रहा है। इसमें बहुत धीरे धीरे पानी डालेंगे वरना आटा हमारा गीला हो जाएगा, क्योंकि बाजरा बहुत जल्दी गीला हो जाता है इसका आटा, तो थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डालते हैं इसमें।
ये आटा हमारा तैयार हो गया है। ये थोड़ा सा सख्त रहेगा, बहुत ज़्यादा गीला नहीं। अब इसे हम पाँच से दस मिनट के लिए ढककर रख देते हैं। अब जैसा कि आप देख सकते हैं आटा बिल्कुल तैयार है। तो हम इसमें से लोई ले लेते हैं और उसे बेल लेते हैं। थोड़ा सा आटा ले लेंगे बर्तन में, आप चाहें तो तेल भी लगा सकते हैं। इसे हाथों से हल्के हल्के दबाएंगे, थोड़ा बड़ा करेंगे और फिर बेलन की सहायता से हल्के हाथों से बिल्कुल बेलेंगे। बहुत पतला नहीं करना है और बहुत मोटा भी नहीं होगा, मीडियम साइज में बेलेंगे। अब मैं इसमें एक ट्विस्ट देने जा रही हूँ, वो मैं आपको बताती हूँ। अब इसमें ट्विस्ट मैंने ये दिया है कि इसे हम गोल शेप में नहीं बनाएंगे, इसे मैं स्टार शेप में बनाऊंगी, क्योंकि बच्चों को मेथी और बाजरा ये सब पसंद नहीं आता, तो उन्हें आकर्षित करने के लिए थोड़ा ट्विस्ट देना पड़ता है। तो इसलिए ये मैं अपने बच्चे के लिए बना रही हूँ, तो इसलिए मैं इसको एक अलग शेप दूंगी। आप भी मन चाहे शेप में बना सकते हैं या चाहे तो गोली बना सकती हैं, जैसा भी आप ठीक समझें। पूड़ियाँ हमारी बेल कर अब तैयार हैं, इसे अब हम तल लेते हैं। पूड़ियों को तलने के लिए मैंने तेल गरम कर लिया है। अब इसमें पूड़ियाँ डाल देते हैं। बहुत तेज़ आंच पे नहीं तलना है, छोटी छोटी हैं तो कई सारी एक साथ आ जाएंगी। और इसे हल्का सुनहरा होने तक तल लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, पूड़ियाँ मेरी तल गई हैं। अब इसे निकाल लेते हैं। देखिए दोस्तों, पूड़ियाँ अब तैयार हैं। अब इसे सर्व करते हैं।
हम आशा करते हैं आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी। आगे भी ऐसी बढ़िया बढ़िया रेसिपीज़ देखने के लिए हमारे साथ बने रहें। Thanks for watching. Bye bye. God bless you.